मुझे किसी बात का भी डर नहीं है क्योंकि मेरा सर पे विमोल एक्सपोर्ट करने वाले का हाथ है। दिल से बोलो जुबा केसरी। Welcome back bollysh with manish। लड़ाई वाला कॉन्सेप्ट ले लो, उसके अंदर हीरो वाला 3 से 4 कैरेक्टर और धमाकेदार भारी भरकम देशभक्ति वाला डायलॉग, ये बन गया बॉलीवुड का मसाला तड़का वाला फिल्म। ajay devgn फिर से एक बार फुल चार्ज में दिखाई दिया उनका छवि। उन्हें देखकर अंदर ही अंदर बहुत खुशी फील होता है, लेकिन आंखों ही आंखों में बहुत कुछ कहा जाता है। बोलो जुबा केसरी। Bhuj the pride of India कहानी है 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर की, जिसमें पाकिस्तान हमारे देश के बॉर्डर के आसपास हवाई पट्टियों को बॉम्ब गिरा के तबाह कर दिया था। उनमें से एक Bhuj एयरबेस भी था। Bhuj के पास के गांव माधापुर से 300 महिला सोल्जर के साथ मिलकर 72 घंटे के अंदर हवाई पट्टी को ठीक से बना दी थी। इससे ज्यादा जानकारी चाहिए इसके लिए आपको यूट्यूब या फिर गूगल पर मिल जाएगा, लेकिन ये सबको जानकारी रखना जरूरी भी है। देशभक्ति का एक अलग इमोशनल टच होता है और इस फिल्म के अंदर आपको सब कुछ देखने मिलेगा। थोड़ा बॉलीवुड वाला मसाला तड़का मार के आपका सामने पेश किया है। फिल्म का लेंथ कुल 1 घंटा 53 मिनट का है। फिल्म स्टार्ट होते ही साथ ही साथ एक्शन भी स्टार्ट हो जाता है। जिस तरह से एक्शन दिखाई दे रहा था, प्लेन आ रहा है, हवा में बॉम्ब गिर रहा है, हवा के अंदर फाइट सीन दिखाई दे रहा है, एक के बाद एक सोल्जर मारे जा रहा है। मतलब थोड़ी देर के बाद तो मैं ऐसे लग रहा था भाई सोचने पर बैठ गया था मैं चल क्या रहा है। आप एक रियल स्टोरी पर फिल्म बना रहे हो और इतने सारे छोटे छोटे मिस्टेक कतई मंजूर नहीं है। उदाहरण के तौर पे आप एक पिछड़े हुए गांव को दिखा रहे हो और उनका मेकअप ऐसा लग रहा है नए नवेली दुल्हन है, मतलब हर किसी को सजा धजा कर खड़ा करवा रहे हो, वो भी 1971 की बात। किसी का भी कपड़ा कोई भी एंगल से पुराना नहीं लग रही थी, मतलब नया झकास चमकीला। मुझे सबसे ज्यादा एक फनी सीन लगा जब Sanjay dutt जमीन से सीधा पानी के टैंक तक कूद जाता है। मतलब रियल स्टोरी के अंदर अनरियलिस्टिक एक्शन। जो मूवी इससे सिर्फ एक दिन पहले आई हुई है सिरसा, Bhuj से कंपेयर किया जाए तो Bhuj एक बड़े स्किल का मूवी है, क्योंकि सिरसा के अंदर हमें एक पर्सनल स्टोरी दिखाया गया था कैप्टन विक्रम बत्रा की, और Bhuj Movie के लिए वार एंड धमाकेदार वार देखने मिलेगा। काफी सारे लड़ाकू विमान के बीच फाइट देखने मिलेगा। ये मूवी एक्सप्लोजन्स के मामले में बहुत कुछ दिखाई दिया। वीएफएक्स की बात करूं तो कहीं कहीं पर मुझे बहुत खामियां दिखी और कहीं कहीं पर बहुत अच्छा लगा। आपने स्टोरी कहीं पर पढ़ा है या सुना होगा किस तरह से जवानों ने 300 महिला के साथ और पैगी सर के साथ मिलकर पाकिस्तान के जवानों को किस तरह से हराया और Bhuj के जो हिस्सा था उसे हमारे पास फिर से कैसे वापस लाया। सच में प्राउड फील होता है। काश इस स्टोरी को और थोड़ा हमारे सामने खोल के पेश किया होता तो बहुत मजा आता, लेकिन जो भी हो मजा आया फिल्म में, इतना बुरा भी नहीं है, ठीक ठाक। आप एक बार जरूर अच्छा से देशभक्ति फिल्म दिल से देख सकते हो। एक्टिंग का बात करूं, सभी ने बहुत बढ़िया एक्टिंग है, हर एक किरदार ने बहुत बेखूबी अपना किरदार निभाया है। लेकिन सोनाक्षी और नोरा ने चलो बिरयानी की जगह में खिचड़ी मतलब अच्छा खासा बनाने की कोशिश की, मजा आया देखने में। और मेरा video अच्छा लगा लाइक करने मत भूलो देशभक्ति के नाम पे। भाई अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो। फिर मिलेंगे अगले किसी video में।